नमस्कार, quick gyan चैनल में आपका स्वागत है। क्या आपके भी फ़ोन में threads app nahi chal raha hai या ओपन नहीं हो रहा है तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए सीखने के लिए चलते हैं अपने मोबाइल पे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम अपने मोबाइल पर है। मोबाइल पे आने के बाद अगर आपके फ़ोन में threads app nahi chal raha hai या ओपन नहीं हो रहा है या कोई और भी प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को ठीक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो चलिए प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको threads app सर्च करना है। सर्च करने के बाद अब आपको threads app पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके फ़ोन में threads app का अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से इसको कट करना है। कट करने के बाद अब आपको अपने मोबाइल के डिस्प्ले को ऊपर से नीचे की ओर डाउन करना है। डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा ऑन है कि नहीं। अगर आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा ऑन नहीं है तो यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन में एक बार एरोप्लेन मोड को ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ से इसको ऑफ कर देना है। और इतना करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में threads app open करके देखना है, चला के देखना है कि आपका threads app open हो रहा है कि नहीं, चल रहा है कि नहीं। अगर आपका प्रॉब्लम इतना से ठीक नहीं होता है तो अब आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। उसके बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा। हो सकता है आपके फ़ोन में ऐप मैनेजमेंट का भी ऑप्शन दिया गया हो, तो आपके फ़ोन में जो भी ऑप्शन है आपको उस पर क्लिक करना है। तो चलिए हम ऐप्स पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम ऐप मैनेजमेंट पे जाते हैं। जाने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है और इसमें आपको क्या करना है कि threads app को ढूंढ लेना है। threads app ढूंढने के बाद अब आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। इतना करने के बाद आपको बैक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक डाटा यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर जाना है। जाने के बाद यहाँ से यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा और डिसेबल वाईफाई, यह जो दोनों ऑप्शन है यह ऑफ है कि नहीं। अगर ऑफ नहीं है तो यहाँ से दोनों को ऑफ कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको कट करना है और रिसेंट से सारे चीज़ को हटा लेना है। हटाने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में threads app को ओपन करना है। ओपन करने के बाद threads app को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ से आपके फ़ोन में threads app चलने लगेगा और यहाँ पर जो ओपन नहीं हो रहा था वो भी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो अगर आपके फ़ोन में threads app nahi chal raha था या ओपन नहीं हो रहा था, उस प्रॉब्लम को आप इस तरह से ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।